हाती की हिचकी आज की कहानी है हाती की हिचकी सोने का समय हो गया था सभी जानवा घैनीन में सो रहे थे सिर्फ हाती को छोड़कर उसे हिचकी आ रही थी हिची चिमपैंजी जा गया इसकी हिचकी आवाज सुनके मैं जानता हूँ तुम्हारे हिचकी का इलाज उसने कहा किस ने कहा बंदर ने कहा सिर्प खड़ा हो जाओ और एक के रखाओ उसने ऐसी वाबताई हाती ने वैसे ही किया तणाम उसे चक्कर आ गया क्योंकि वो अपने सल पे खड़ा नहीं हो सकता क्योंकि हाती तो बहुत ज्यादा होता है फिर सारा पानी भी जाओ गटा गट गटा गट फिर हाती ने क्या किया हाती ने वैसे ही किया उसने पानी पिया और पानी पीता गया पीता गया उसने बहुत सारा पानी पी लिया और फिर इसको हिचक हिचक उसकी हिचकी नहीं रुक रही थी फिर जेबरा जाग गया जेबर ने क दस नू आठ साथ छे पांच चार तीन दो एक हिचिक हिचिक उसकी हिचकी नहीं रुकी फिर चूहा जाग गया यह कैसी आवाज है चूहे ने पूछा अरे मुझे सोने दो भाई मुझे सोना है बेचरा हाती को हिचकी आ रही थी चिंपैंजी ने कहा चूहे ने हाती की आँखों में देखा और चिलाया बू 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 सब देखती रहे गए और हिचकी आवाज रुक गई हमेशा के लिए उसकी हिचकी रुक गई चूहे ने कहा सब जानवर फिर से सो जाओ हाती भी सब कुछ छोड़के चला गया अराम से अच्छी अब उसको क्या गी चीक आ गई और सवजा के जानवर अराम से सो गए